नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे baclofen दवाई के बारे में। Baclofen दवाई का मूल नेम है, मेडिकल स्टोर पे ये liofen tablet के नाम से बिकती है और lioresal tablet के नाम से भी बिकती है और भी इसके कई सारे ब्रांड नेम मार्केट में अवेलेबल हैं। दोस्तों अगर बात करें कि ये जो baclofen है ये आखिरकार है क्या, तो दोस्तों ये स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट मेडिसिन होती है जो कि हमारी जो मसल्स होती हैं उनको रिलैक्स करके अपना काम करती है। बात कर लेते हैं दोस्तों कि ये जो baclofen दवाई है ये कब दी जाती है। तो दोस्तों मान लीजिए कि कोई मरीज है जिसके स्पाइनल कॉर्ड जो होती है, जो कि पीछे वाली जो रीढ़ की हड्डी होती है उसके बीच में स्पाइनल कॉर्ड होती है, उसमें कभी चोट लग जाती है या फिर उससे रिलेटेड कोई बीमारी हो जाती है मरीज को, तब ये दवाई चलाई जाती है। साथ ही दोस्तों जो है ये जो टैबलेट है ये हमारी मसल्स को रिलैक्स करके आराम देके अपना काम करती है। तो दोस्तों इसका उपयोग कुछ प्रकार के स्पास्टिसिटी को ठीक करने के लिए किया जाता है। अब भाई ये स्पास्टिसिटी क्या होता है, तो जब ये कंडीशन हो जाती है तो मरीज की जो मसल्स होती हैं उसमें स्टिफनेस आ जाती है और टाइटनेस आ जाती है। ये कंडीशन तब देखने को मिलती है जब किसी मरीज को मल्टीपल स्क्लेरोसिस की दिक्कत होती है, तब इस दवाई का उपयोग किया जाता है। दोस्तों अगला जो इसका उपयोग है वो है अमायोट्रॉपिक लेटरल स्क्लेरोसिस। ये दोस्तों तंत्रिका तंत्र का रोग होता है जिसमें कि मांसपेशियों को ये रोग क्या कर देता है, कमज़ोर कर देता है और शरीर की क्रियाओं को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है ये। दोस्तों अगला जो उपयोग है वो है फ्लेक्सर स्पाज्म। इसको आप फ्लेक्सर ऐंठन भी बोल सकते हैं। ये कंडीशन तब देखने को मिलती है जब कभी आपके जो रीढ़ की हड्डी है उसमें घाव या फिर चोट लग जाए। ये थे इसके उपयोग। हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको अदर कंडीशन में रिकमेंड करे। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि भाई ये जो टैबलेट है इसको लेना कैसे है। तो दोस्तों बात करें डोज के बारे में तो 10 mg की टैबलेट बीडी मतलब दिन में दो से लगाकर तीन बार लेने की सलाह दी जाती है। मुख्य रूप से जो डोज होता है वो 10 mg से लगाकर 25 mg normally चलाया जाता है। बात करें साइड इफेक्ट के बारे में तो साइड इफेक्ट में जैसे कि ड्राउजनेस होना, मेंटल कंफ्यूजन होना या फिर एंटाक्सिया होना, मतलब बेचैनी महसूस होना, ये लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं ये दवाई लेने के बाद। ऐसा कोई भी लक्षण दिखाई देता है तो घबराएं नहीं, अपने डॉक्टर से संपर्क करें, वो आपका फर्दर ट्रीटमेंट करेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों कि सावधानियां क्या-क्या रखनी है। तो baclofen दवाई लेते समय अगर इस दवाई से किसी प्रकार की एलर्जी है तो इसका उपयोग ना करें। अगर आपके अदर कोई हेल्थ इशू है कोई भी हो तो अपने डॉक्टर से उसके बारे में बताएं तो वो डिसाइड कर सकें कि ये दवाई आपको देनी है या फिर नहीं देनी है। तो दोस्तों ये था video हमारा baclofen दवाई के बारे में। आशा करते हैं कि आपको video अच्छा लगा होगा। आप देख रहे थे simple pharmacy study DRX Dharmendra के साथ। मिलेंगे आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।